अस्सलाम वालेकुम। आज मैं jeera rice की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैं अपने चैनल पर एवरी फ्राइडे एक Rice की रेसिपी शेयर कर दी हूँ। आप एक बार मेरे चैनल को ज़रूर विज़िट करिएगा और दूसरे Rice के रेसिपीज़ भी एक बार ज़रूर चेक कर लेना। ये Rice की रेसिपी मैंने चावल पकते जब ही बनाया है। इसके लिए मैंने टू कप्स Rice को वॉश कर कर हाफ़ एन आवर पहले ही भिगो कर रखा है। बिल्कुल सिंपल इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे हम। इसमें जाएगा ज़ीरा है, नमक, अदरक लहसुन पेस्ट है और सूखे मिर्च, करी पत्ता है और एक इंच फ्रेश अदरक भी है। एक पैन मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें मैं थोड़ा ऑयल ऐड कर लूँगी एक टेबलस्पून जितना। और हम इसमें घी या बटर ऐड करेंगे, इससे टेस्ट अच्छा आता है। घी मेल्ट हो गए बाद हम ये इसमें एक टेबलस्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे और इसके बाद जो अदरक लहसुन का पेस्ट था वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और चार सूखे मिर्चियाँ और थोड़ा सा करी पत्ता ले लिया है। ये क्वांटिटीज़ मैं दो कप Rice के लिए बता रही हूँ, आप इसकी क्वांटिटी अपने Rice के हिसाब से एडजस्ट कर लेना। अब जल्दी जल्दी चमचा चलाते रहना है क्योंकि अदरक लहसुन पूरा स्प्लाटर होता है। अब इसमें मैंने नमक भी ऐड कर दिया है। नमक भी मैंने चावल की क्वांटिटी के हिसाब से ले लिया है। हम दो मिनट तक जल्दी जल्दी इस तरह चमचा चलाकर भून लेंगे। अब इसके बाद मैंने एक कप Rice के लिए दो कप पानी लिया है। जितने चावल हैं उस हिसाब से पानी ले लेना है। जब पानी में ये जो फ्रेश अदरक हमने ग्रेट कर कर रखा था ना, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी और स्टोव का फ्लेम मीडियम से हाई रखना है। और इस मीडियम से हाई फ्लेम पर जो चावल का पानी है वो पूरा निकाल कर सिर्फ चावल को इसमें ऐड कर देना है। और थोड़ी सी कोरिएंडर है जो मैं अब इस टाइम पर ऐड करूँगी। इसको स्टोव को मीडियम से हाई फ्लेम पर ही रखना है। जब इस तरह का बॉईल आने लगे इस टाइम पर स्टोव का फ्लेम मीडियम कर देना है। मीडियम फ्लेम पर इसको पका लेना है। बीच में एक दो बार आप इस तरह चमचा चलाते रहना और इसको मीडियम फ्लेम पर हम पकाएंगे। मैंने एक और jeera rice की रेसिपी भी अपने चैनल पर अपलोड की है, वो मैंने पके हुए चावल से बनाया है। आप एक बार वो रेसिपी भी ज़रूर चेक कर लेना। अब चावल और पानी दोनों एक लेवल के हो गए हैं तो इस टाइम पर स्टोव का फ्लेम बिल्कुल लो पर रख देना है और इसको पकने के लिए रख देना है। अब बार-बार चमचा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम 10 मिनट के बाद फिर चेक कर लेंगे कि चावल हमारा गला या नहीं और अंदर का पानी ड्राई हो गया है या नहीं। अब 10 मिनट्स के बाद इसका पानी भी पूरा ड्राई हो गया और चावल भी अच्छे से गल गया है। तो ये उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। एक बार मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।